pramod premi का भाई साहिल यादव, वो मेरे साथ 1 डेढ़ साल रिलेशनशिप में रहे और मेरे साथ फ़िज़िकल हुए। मैंने कि 5 लाख, 4 लाख, 10 लाख जितना लेना ले लो, लेकिन मेरा मेरे भाई का पीछा छोड़ दो। ये pramod premi बोल रहा है।
तो आप लोग जो फिजिकल हो रही थी वो डेढ़ साल से हो रही थी या मांग में सिंदूर भरने के बाद?
मेरी गल सबसे बड़ी गलती तो मेरी है ना मैम, कि हम किसी पे भरोसा करके अपना पूरा लाइफ़, अपना पूरा ज़िंदगी उसको दे दिए।
इज्जत दे दी।
इज़्ज़त दे दी है, जिस इज़्ज़त का आज वो बोली लगा रहा है, पैसा से लगा रहा है कि तुम नचनिया हो, ये हो। तो जब लड़कियाँ नाचती हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री किस एक्टिंग किसको कहा जाता है? नाचना गलत है क्या?
कहीं आप pramod premi को बदनाम करने की कोशिश नहीं ना कर रही हैं? पूरी इंडस्ट्री में लड़कियों की कोई इज्जत।
जी, कोई इज़्ज़त नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे लड़कियों को सब समझता है कि मजबूरी से काम कर रही है तो उसको खरीद लिया गया है।
दोस्तों अभी मेरे बगल में एक लड़की है और इस लड़की का आरोप है pramod premi के भाई पर। तो भाई पर ये आरोप है कि इस लड़की का यौन शोषण pramod premi का भाई किया है। पहले इससे बातचीत करते हैं, आरोप सही है क्या है ये लड़की बताएगी। क्या हुआ है आपके साथ ये बताइए।
मैम, pramod premi का भाई साहिल यादव, वो मेरे साथ 1 डेढ़ साल रिलेशनशिप में रहे और मेरे साथ फ़िज़िकल हुए। मैंने उनको बोला कि पहले शादी कर लेते हैं फिर फ़िज़िकल होंगे, तो नहीं, वो बोले कि मैं तुमसे शादी करूँगा, तो मेरे मांग में सिंदूर भर दिए। फिर मेरे साथ फ़िज़िकल जब भी वो छुट्टी लेके आते थे, वो आईआरबी में है, आई इंडियन आर्मी, तो जी आर्मी का है, आईआरबी 8 झारखंड में उनका पोस्टिंग है।
अच्छा, आर्मी का है वो लड़का?
तो वो जब भी छुट्टी लेके आते थे तो मेरे साथ पटना में फ़िज़िकल रिलेशनशिप बनाते थे। फ़िज़िकल रिलेशनशिप बनाने के बाद जब मैंने उनका शादी का दबाव उनके ऊपर ज़्यादा डाला तो वो अपने फैमिली को आम, पता चल गया, उनके फैमिली को, प्रमोद जी को, pramod premi को पता चल गया, तो वो अगेंस्ट हो गए। अगेंस्ट होने के बाद वो अपने भाई को मतलब डांटने लगे कि ऐसी है वैसी, मेरे ऊपर लालछन लगाने लगे कि लड़की ऐसी है वैसी है।
अच्छा, डेढ़ साल से आप pramod premi के भाई साहिल के साथ रिलेशनशिप में थी, ठीक है? और उसके बाद आप शादी कब की, मतलब मांग में जो सिंदूर भरने की बात कही जा रही है कब की?
ये जब वो कर्नाटका से वापस आया तो एक डेढ़ महीना पहले की बात है कि वो मेरे मांग में सिंदूर भर दिया।
तो आप लोग जो फिजिकल हो रही थी वो डेढ़ साल से हो रही थी या मांग में सिंदूर भरने के बाद?
नहीं, वो बोला हमको प्रॉमिस किया कि हम तुमसे शादी करेंगे, तो वो जब भी पटना जब भी मैं मना करती थी तो शुरू से ही फ़िज़िकल होते थे।
मतलब शुरू से ही।
फ़िज़िकल होते थे तो जब मैंने उसको होने से मना किया तो वो मेरे मांग में सिंदूर भर दिया। फिर मेरे को बोला कि अब तुमको यकीन हो गया हम तुमसे शादी करेंगे तो तुम ये सब चीज़ से मना मत करो। तो मैंने बोला ठीक है, मैंने उसके ऊपर भरोसा किया है। तो फिर pramod premi का भाई अगेंस्ट हो रहा है अब कि नहीं तुमको नहीं करने देंगे, तुमको जान से मार देंगे, मेरा भाई का पीछा छोड़ दो।
अच्छा, साहिल ऐसा बोल रहा है?
नहीं, pramod premi का भाई pramod premi बोल रहा है।
pramod premi बोल रहा है कि अभी तुम मेरे भाई को छोड़ दो नहीं तो तुमको जान से मार दूंगा।
जी हाँ जी, पैसा ले लो, तुम पैसा लेके साइड हो जाओ, तुमको जितना पैसा चाहिए पैसा ले लो, लेकिन मेरा भाई का पीछा छोड़ दो।
अच्छा, एक बात बताइए, pramod premi का भाई आपसे शादी किया है, बंद कमरे में शादी किया है, कोई प्रूफ है आपके पास?
जी हाँ। प्रूफ़ उसका फ़ोटो था तो वो मेरा फ़ोटो मेरे फ़ोन से डिलीट कर दिया। मेरा उस दिन सिम भी तोड़ दिया था। सिम तोड़ने के बाद हमको नया सिम दिलाया है गोड्डा में, हम उससे गोड्डा मिलने गए थे, वहीं हुआ है। तो फ़ोटो था तो अब मेरे फ़ोन से डिलीट कर दिया। उसके बाद उसका चैट है, उसका रिकॉर्डिंग है।
रिकॉर्डिंग है।
जी, रिकॉर्डिंग है मेरे पास।
तो बंद कमरे में सिंदूर लगाया था तो उसको शादी मानिएगा आप?
जी, हम तो उसके ऊपर गलती हुआ है, मेरे से बहुत बड़ा गलती हुआ है कि हम उसके ऊपर भरोसा कर लिए।
वहाँ पे कोई था कि आप सिर्फ आप और वो लड़का था?
सिर्फ़ हम दोनों थे।
कोई नहीं था, तो शादी तो नहीं माना जाएगा।
नहीं, कोई नहीं, ये शादी नहीं।
तो आप रिलेशनशिप में थी, प्यार में थी, वो लड़का आपसे प्यार करता है कि नहीं?
जी, प्यार करता था लेकिन वो अभी pramod premi के दबाव में मेरे से साथ नहीं रहना चाह रहा है।
अच्छा, तो pramod premi का आप नाम बीच में बार-बार ला रही हैं कि pramod premi नहीं चाहता है, नहीं चाहता है, क्या लगता है pramod premi भाई के अलावा?
वो उसके चचेरे भाई हैं।
भाई है ना, तो वो क्यों नहीं चाहता है कि उसका भाई आपसे शादी करे?
हाँ, भाई हैं। वो इसलिए नहीं चाहते हैं क्योंकि 3-4 साल पहले हम इस इंडस्ट्री में काम करते थे, भोजपुरी इंडस्ट्री में।
आप भोजपुरी इंडस्ट्री में भी काम कर चुकी हैं, क्या काम करती थी?
जी, भोज हम मॉडलिंग का काम करते थे भोजपुरी इंडस्ट्री में, 1 डेढ़ साल काम किए हैं। उसके बाद उसके भाई, उसका जो साहिल यादव है वो मुझे 5-6 साल से जानता था, लेकिन रिलेशनशिप में हम लोग 1 डेढ़ साल से आए थे।
अच्छा।
हाँ, हम उससे बात करना नहीं चाहते थे लेकिन धीरे-धीरे मैसेज पे बात होने लग गया फ़ेसबुक द्वारा, तो धीरे-धीरे बात आगे बढ़ गया तो फिर हम लोग रिलेशनशिप में आ गए 1 डेढ़ साल। लेकिन मेरा इंडस्ट्री छोड़ा हुआ 3 साल हो गया है। उस उसके दौरान हम अपना पढ़ाई कंप्लीट करके हम जॉब कर रहे थे। जॉब अच्छा खासा जॉब कर रहे थे, मेरा अच्छा खासा ये था, यहीं बोरिंग रोड में ही था मेरा ऑफ़िस। तो उ उसी दौरान हम उसके रिलेशनशिप में उसको सब कुछ पता था, ऐसा नहीं कि मैंने उससे कुछ छुपा के रखा था। उसने खुद ही मेरे लाइफ़ वो खुद मेरे लाइफ़ में आया, वो खुद ही मुझे प्रपोज़ किया था, हम नहीं किए थे उसको।
प्रपोज किए तो वो आप मान गई, फिर रिलेशनशिप में आ गए, भरोसा कर ली, भरोसा कर ली कि वो आपसे शादी करके आपको अच्छे से रखेगा, अब नहीं रख रहा है।
जी हाँ। जी हाँ। जी। नहीं।
गलती अपनी मानती हैं कि सिर्फ लड़के की गलती है?
नहीं, मेरी गल सबसे बड़ी गलती तो मेरी है ना मैम, कि हम किसी पे भरोसा करके अपना पूरा लाइफ़, अपना पूरा ज़िंदगी उसको दे दिए।
और इज्जत दे दी है।
इज़्ज़त दे दी है, जिस इज़्ज़त का आज वो बोली लगा रहा है, पैसा से लगा रहा है।
क्या बोल रहा है कि इज्जत का क्या वैल्यू है तुम्हारा, कितना अमाउंट दे रहा है वो लोग?
बोल रहा है कि 5 लाख, 4 लाख, 10 लाख जितना लेना है ले लो, लेकिन मेरा मेरे भाई का पीछा छोड़ दो। ये pramod premi बोल रहा है, जहाँ-तहाँ से फ़ोन करवा के धमकियाँ दिलवा रहा है।
सोचिए pramod premi बिहार में कितने नामी सिंगर हैं, बहुत लोग उनको चाहने वाले हैं, बहुत प्यार करने वाले हैं, और अब वो ऐसा कर रहे हैं, लड़की आरोप लगा रही है और फोटो भी बिल्कुल आप देख सकते हैं कि pramod premi के भाई के साथ ये लड़की का, अ, जो रोमांटिक फ़ोटो है वो आपके सामने है। तो दोस्तों देखिए, ये तो आए दिन होते रहता है लड़कियों के साथ, लेकिन जब ऐसे सिंगर ऐसा काम करने लगे या जो नेम फेम बना लिए हैं, जिनका इज्जत करते हैं लोग, पब्लिक उनको प्यार देती है, अगर उन पर ऐसा लांछन लगता है, आरोप लगता है, तो वो हजम नहीं होता है, यकीन नहीं होता है कि सच में उनको चाहने वाले लोग हैं और वो ऐसा काम कर रहे हैं pramod premi.
अब क्या करना है? मीडिया में आ रही हैं, बोल रही हैं कि भैया अब हम मेरे साथ ऐसा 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 काम किया गया, सज़ा दिलवाना है, शादी करना है, क्योंकि मीडिया में आने के बाद बगावत है।
देखिए, बगावत पे इसलिए उतरे क्योंकि हम प्यार से बात करके देख लिए हैं। उन लोगों को लगता है कि ये छोटी लड़की है, मिडिल क्लास फैमिली से बिलॉन्ग करती है, ये कुछ नहीं कर सकती है। लेकिन उनको नहीं पता कि जब एक लड़की चाह ले तो वो स बहुत कुछ कर सकती है। और हम जब सच हैं, गलती हुआ है, मेरी सबसे बड़ी गलती तो मेरी है कि हम किसी पे भरोसा किए, तो इसका मतलब ये नहीं कि सारा सज़ा हम भुगतें, सज़ा उसको भी मिलना चाहिए क्योंकि आज वो मेरे साथ गलत किया, कल वो किसी और के साथ करेगा, परसों वो किसी और के साथ करेगा क्योंकि किसी को राइट नहीं है किसी की इज़्ज़त का बोली लगाने का।
आपके परिवार वालों को पता है कि आपकी आप क्या-क्या कर रही हैं या फिर मीडिया में आप आ रही हैं, आपके फैमिली को पता है? कौन-कौन है फैमिली में?
जी, मेरी माँ है और 2 बहन हैं।
जानती हैं वो लोग?
जी, वो लोग जानती हैं।
माँ क्या बोलती है?
माँ क्या बोलेगी? माँ तो खुद ये है कि मेरा इज़्ज़त बस वो भी यही चाहती है कि कैसे भी श शादी करके हम चले जाएँ।
अच्छा, भोजपुरी इंडस्ट्री की जो एक्ट्रेस होती हैं उनके साथ ऐसा ही क्यों होता है भाई? फंसा लिया फिर उसको कैरेक्टरलेस बता करके उसको लात मार के निकल गया, इज्जत नहीं रहता है लड़कियों का।
देखिए मैम, हम तो यही चीज़ जानते हैं ना, जब किसी इंडस्ट्री में लड़ इस इंडस्ट्री में तो लड़कियों की कोई इज़्ज़त नहीं है।
भोजपुरी इंडस्ट्री में लड़कियों की कोई इज्जत नहीं है।
जी, कोई इज़्ज़त नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे लड़कियों को सब समझता है कि मजबूरी से काम कर रही है तो उसको खरीद लिया गया है। तो ये चीज़ नहीं जानते हैं कि लड़कियाँ अपने मतलब कि एक होता है खिलौना समझ के रखते हैं।
अच्छा, मतलब भोजपुरी इंडस्ट्री में लड़कियों को पैसे से खरीद सकते हैं।
जी, मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं। बहुत लोग हैं जो मजबूरी का फ़ायदा भी उठाते हैं। ये।
रूपम मैडम हैं यहाँ पे और वकालत की स्टूडेंट हैं। तो मैडम क्यों बुलाई हैं? इस लड़की को इंसाफ दिलाना है या लड़ाई लड़ना है? pramod premi इतने नामी आदमी हैं भाई, क्या करना चाह रही है?
नामी आदमी है तो अपना धौस दिखाएगा। किस चीज़ का धौस है उसको?
क्या ये लड़की के साथ क्या हुआ है?
इसके साथ उसके भाई ने सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाई है और अपने पावर का थोड़ा बहुत बहुत क्योंकि सिंगर बहुत बड़ा है, इसका नाम जुड़ता है पवन सिंह, खेसारी लाल यादव, है ना, इन लोगों के साथ। और ये भोजपुरी का काफ़ी नामी सिंगर है। फेसबुक पे मैंने देखा अभी अभी, मैं उसको जानती उतना नहीं थी, बस नाम पता था क्योंकि मेरे हॉल पे शूटिंग करने आता था, तो बस उस तरीके से जानती थी। लेकिन अभी मैंने देखा फॉलोवर 4.3 मिलियन,
चाहने वाले बहुत हैं इनको।
तो उसी का धौस इसको दिखा रहा है। और जो मुझे पता चल रहा है उसके बारे में, एक शादी या नहीं तीन चार शादी कर चुका है एक्स्ट्रा। मतलब ये कानून को जूते की नोक पे रख रहा है और कानून से मजाक करने वाले के हम, मैं तो बहुत सख्त, ये अब शुरू से जान रही है, सख्त खिलाफ हूँ। वो कोई रहे है, वो प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो या कोई भी, कानून के बियॉन्ड जाके कोई भी काम करेगा, आप कितने भी बड़े दोस्तार हो, मेरे लिए वो सब गलत है। और यदि इस इस लड़की को बहुत देर से अभी 2-3-4 घंटे से मेरे पास बैठी हुई है और इतने देर में मैंने काफ़ी कॉल किया है pramod premi जी से, अभी तक मेरी बात नहीं हुई, लेकिन बगल में बैठा हुआ है वो इंसान, और सोनू है, कोई अमित है, ना जाने किन किन से मैंने बात की है और सब वहीं पर है। pramod premi की आवाज़ आई है मुझे, लेकिन वो बात करना, हाँ भा, नहीं भाई से बात नहीं हुई है, जो उसके आसपास उसका जो पीए कह रहे हैं सो कॉल्ड, वो बोल रहा है कि वो ये लड़की गलत है, ये गलत है।
बात हुई है pramod premi या उसके भाई से? क्या बोल रहा है?
अरे भाई गलत है, सपोज सपोज दैट ये गलत है या प्रोस्टिट्यूशन का काम करती है, जो करती है, अगर तुम इल्जाम लगा रहे हो तो एक बार बात तो करो। If you are right then contact me, बात करो मेरे से कि क्या है नहीं है। लड़की ऐसे ही तो आज अभी ये नाम बताने से, अपना चेहरा बताने से डर रही है। क्यों? क्योंकि भविष्य उससे pramod premi से नहीं डर रही है, अपने भविष्य के लिए डर रही है। लेकिन अगर कल के डेट में इस लड़की को कुछ होता है तो आपको भी पता है नहीं भाजी, मैं किसी के बाप से नहीं डरती हूँ, उसका खाल कबाड़ लूंगी मैं।
अच्छा, pramod premi आखिर क्यों मना कर रहा है? चचेरा भाई है, क्यों, क्या कारण है, क्यों इस लड़की को अपने घर की बहू नहीं बनाने देना चाहता है?
भाई है और वो खुद देखिए, क्योंकि वो भोजपुरी इंडस्ट्री में रहता है, यानी वो भोजपुरी इंडस्ट्री में रहता है तो वो खुद अपने इंडस्ट्री को देखिए गलत कर रहा है, यानी वो खुद भी गलत है। सिर्फ एक प्रोस्टिट्यूशन ही गलत नहीं होती है, एक बात हमेशा याद रखिएगा, एक मर्द भी गलत हो सकता है, उसको प्रोस्टिट्यूशन का नाम नहीं दिया गया लेकिन प्रोस्टिट्यूशन की श्रेणी में आ सकता है, यानी उसका भोजपुरी का जो फील्ड है वो खराब है, तभी तो वो इसको गलत कह रहा है, क्योंकि ये भोजपुरी में काम कर रखी है।
काम कर चुकी है।
लेकिन अपने प्यार के लिए वो इसको भी छोड़ दिया। मैं अपना एक फोटो दिखाओ, कितनी इसका पर्सनालिटी, जब वो जो जॉब जहाँ करती है या करती थी, अभी छोड़ उसी लड़का के।
क्या करती थी जॉब?
हम जॉब करते थे यहाँ पे ज्वेलरी शॉप में थे।
अच्छा, ज्वेलरी शॉप में।
जी।
उसके बाद आप भोजपुरी इंडस्ट्री में आए।
नहीं, नहीं, भोजपुरी इंडस्ट्री छोड़ा हमें 3-4 साल हो गया, 3-4 साल से।
तीन चार साल हो गया, उसके बाद आप ज्वेलरी शॉप।
जी, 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 बहुत अच्छा जॉब कर रहे थे, अच्छे पोस्ट पे भी थे और अच्छे से कर रहे थे, लेकिन ये ल- इनका भाई आके मेरा सब कुछ बर्बाद कर दिया। आज मेरा जॉब भी चला गया, सब कुछ चला गया।
मैं उसका फोटो आपको दूंगी, सारा कुछ दूंगी, अपने दर्शकों को दिखाइएगा कि सिर्फ लड़की गलत नहीं हो सकती है। और जो तुच्छ लोग हैं ना, जो इन लोगों को स्टार बनाते हैं, आप जाइए इनका हेल्प करने। अभी मेरी अक्षरा जी से भी बात हुई, मैं वो उनका कभी बुराई नहीं करती हूँ, काफ़ी मैं उनको मानती हूँ, लेकिन आज मैं उनके बारे में बोल रही हूँ। थोड़ा एटीट्यूड में उन्होंने बात किया, कहाँ तो वो भोजपुरी के लिए खड़ी रहती हैं एक पैर पे, तो एटीट्यूड में कि हम मैं पूछा उनसे, उन, उन्होंने पूछा कि रिकॉर्डिंग है ना उसका, तो हाँ है, तो मेरी क्या ज़रूरत है। अरे आपको कॉल इसलिए किया गया कि आप भी सपोर्ट में आइए, हर किसी के सपोर्ट में जाती है ना, मतलब इसका केस हाईलाइट होगा तब आप आइएगा, आप अभी से खड़ी होइए।
ये बिल्कुल। और एक और सवाल आपसे पूछूंगी मैडम, कहीं आप pramod premi को बदनाम करने की कोशिश नहीं ना कर रही हैं?
मैम आके बदनाम करने की कोशिश करना होता तो मैं उसी का नाम क्यों लेती?
मैं उसका नाम क्यों लेती? उसको तो बीच में लाती ही नहीं। सबसे पहली बात
क्योंकि चचेरे भाई को क्या मतलब है कि कोई मेरा चचेरा भाई कहाँ शादी करे, क्या करे, उसको क्या ही मतलब है जो आपके पीछे वो पड़ा हुआ है।
मैं 30 तारीख पाँचवा महीना 2023 में उसके घर गई थी, ठीक है? गाँव पे कल्याणपुर सिंघाट गाँव पे गई, घर पे गई। मैंने एक ही चीज़ बोला कि मुझे श्याम से बात करना है, साहिल से बात करना है, उससे बात करवाइए, उससे मिलवाइए। तो pramod premi जी ने अपने भाई अशोक यादव के फ़ोन पे मेरे को कॉन्फ्रेंस करके, स्पीकर ऑन करके मेरे को गंदा-गंदा गाली दिया कि तुम नचनिया हो, ये हो। तो जब लड़कियाँ नाचती हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री किस एक्टिंग किसको कहा जाता है? नाचना गलत है क्या? जब नाचना गलत है तो आप एक्टिंग कर आप भी तो नाच रहे हो ना? हाँ, आप भी मत नाचो। तो वो भी नचनिया हुए, यानी कि वो उस इंडस्ट्री में रह के उस इंडस्ट्री का बदनामी खुद कर रहे हैं कि उस इंडस्ट्री में जो नाचता है, जो डांस करता है वो गलत है। हुँ?
मतलब कहीं ना कहीं वो अपने पावर का गलत इस्तेमाल।
जी हाँ, पावर का गलत इस्तेमाल ही कर रहे हैं।
हाथ में क्या क्या है, कहाँ कहाँ गई आवेदन देने?
महिला थाना में गए थे आवेदन देने, तो उन्होंने एक नोटिस दिया है, उन्होंने मेरे को ये नोटिस जारी हो गई है और ये आवेदन है डीजीपी के लिए। ये सोमवार को मुझे बुलाया गया है, मैं सोमवार को उनसे मिलने जाऊंगी। जी।
मीडिया में आने लगी, नहीं मीडिया में अब बात कर रही हैं लड़की और नाम और पहचान अभी नहीं बताना चाहती हैं क्योंकि कहीं ना कहीं लड़की का करियर का सवाल है, फ्यूचर का सवाल है और अगर ये लड़का उससे शादी नहीं करता है तो ये लड़की का ज़िंदगी ना ख़राब हो जाए, इसलिए पहचान नहीं बताना चाहती हैं।
लास्ट, कानून से बड़ा कोई नहीं है Nibha जी, ना मैं, ना आप, ना कोई। कानून के सामने सब लोग इक्वल हैं और नो बडी अबव the law. मैं शुरू से कहते आई हूँ, संविधान सबके लिए है। और यदि कानून को ये लोग ताक पे रख रहे हैं तो ये लोग जल्दी अंदर चले जाएंगे। और pramod premi जी, आपसे मैं बोल रही हूँ कि जिस चीज़ का आप धौस दिखा रहे हैं, अगर आपके फॉलोवर का धौस दिखा रहे हैं तो मत दिखाइए, क्योंकि कानून से बड़े आप नहीं हैं। और इस बच्ची को अगर कुछ भी होता है कल के डेट में तो आपको मैं हर तरीके से देख लूँगी, ठीक है।
तो दोस्तों, pramod premi पर बहुत सारे आरोप लग रहे हैं, उनके भाई पर भी आरोप लगे हैं, लड़की के साथ शोषण हुआ है, लड़की के साथ शारीरिक शोषण हुआ है, बताइए। और मतलब प्यार का झांसा, शादी का झांसा लेकर के लड़की के साथ शोषण हुआ है, उसके बाद छोड़ दिया गया। अब बोल रहे हैं शादी नहीं करेंगे, तुम नचनिया हो, तुम भोजपुरी इंडस्ट्री में क्या क्या की हो, कितना के साथ तुम्हारा संबंध रहा है, मतलब कैरेक्टर पर उंगली उठ गया है, हमेशा की तरह जैसे महिलाओं पर उठता है। अब इस पर आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो को pramod premi तक ज़रूर पहुंचाइएगा, उनके भाई तक ज़रूर पहुंचाइएगा। और जितने भी लोग देख रहे हैं, सही क्या गलत क्या मैं नहीं जानती, लेकिन ये लड़की अभी डीजीपी, महिला थाना और अब मीडिया हर जगह दौड़ रही है कि इसको इंसाफ मिले, क्योंकि चाहने वाले बहुत है pramod premi को, बहुत ज़्यादा प्यार देने वाले, उनके गाने मिलियंस में जाते हैं, फॉलोअर्स मिलियंस में हैं। तो गलत किए हैं या सही वो तो अब कानून जज डिसाइड करेगी। अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। नमस्कार।